नमस्कार, जय हिंद बच्चों, आप सभी का TargetOn with alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है बच्चों। आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है चाल, दूरी और समय, ठीक है ना, स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस बच्चों। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम बेसिक पढ़ने की कोशिश करते हैं कि आखिर स्पीड, टाइम, डिस्टेंस होता क्या है, और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट इसके तीन कंडीशन होते हैं। इन तीन कंडीशन को पढ़ना बहुत आवश्यक होता है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आपके रेशियो से भी हो जाते हैं, तो इसलिए बच्चों सबसे पहले रेशियो वाला जो चैप्टर है वो बहुत मजबूती से कीजिएगा, हमने पहले ही पढ़ा दिया है। इसके बाद फिर परसेंटेज वाला भी बहुत काम आएगा, ठीक है बच्चों। तो देखिए बच्चों, आज का जो टॉपिक है वह है स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस। यह बच्चों आपके लिए SSC MTS 2023 के लिए अर्जुन बैच ला, लाया गया है, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है बच्चों। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले अगर हम कॉन्सेप्ट की बात करें, ठीक है ना, पहले हम बच्चों कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। तो सबसे पहले बच्चों अगर हम चाल की बात करते हैं तो आपका चाल, तो चाल बराबर क्या होगा? तो बच्चों अगर हम चाल की बात करते हैं, देखिएगा, तो बच्चों यहाँ आपका चाल बराबर क्या होगा? तो यह बच्चों आपका दूरी और बटा में समय, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ से बच्चों स्पीड इक्वल टू क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन में टाइम। इसके बाद बच्चों फिर आपका दूसरा है, अगर हम समय की बात करें तो बच्चों आपका समय बराबर क्या हो जाएगा? तो समय बराबर होगा दूरी बटा में चाल, लिख सकते हैं। तो बच्चों यहाँ आपका t इक्वल टू क्या होगा? तो d बटा में s, ठीक है बच्चों। इसके बाद बच्चों फिर तीसरा कंडीशन आपका है, तो अगर तीसरे कंडीशन की बात करें तो बच्चों अगर आपका दूरी निकालना हो, ठीक है ना, तो बच्चों यहाँ से आपका दूरी बराबर क्या होगा? तो यह आपका चाल और गुणा में समय, ठीक है, समय, या फिर s इक्वल टू क्या हो जाएगा, सॉरी d इक्वल टू क्या हो जाएगा, s इंटू टी के बराबर, ठीक है बच्चों। तो यही एक फॉर्मूला होता है, इसी फॉर्मूले पर आपका पूरा का पूरा स्पीड टाइम डिस्टेंस चलेगा। तो यही आपका फॉर्मूला है और इसे ही घुमा फिरा कर लिखा गया है चाल, समय और दूरी में, ठीक है बच्चों। तो पूरे के पूरे चैप्टर में यही तीन बात हमेशा कही जाएगी, चाल, समय और दूरी। तो बच्चों देखिए, इसके बाद आपका तीन कंडीशन दिया रहता है, उन तीन कंडीशन को हम पढ़ते हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले अगर आपका केस फर्स्ट की बात करें, ठीक है ना, तो अगर बच्चों हम केस फर्स्ट की बात करें तो केस फर्स्ट में बच्चों आपका कहा जाता है यदि चाल कांस्टेंट हो बच्चों, यदि चाल नियत हो, यदि चाल नियत हो, नियत हो, नियत का मतलब कांस्टेंट होगा, या फिर कहा जाएगा स्पीड इज कांस्टेंट, ठीक है ना, स्पीड क्या है, कांस्टेंट। तो बच्चों कांस्टेंट का मतलब ही क्या होता है, इस बात को समझना है। तो कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, यदि दो वस्तु की चाल बराबर दी गई हो तो वह कांस्टेंट कहलाएगा। ध्यान दीजिएगा। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम स्पीड की बात करें तो स्पीड इक्वल टू क्या होता है, तो ये आपका d1 बटा में टी वन, ये आपका एस वन होगा। उसी तरह बच्चों अगर हम एस टू की बात करें, दूसरे वस्तु की बात करें, तो यह बच्चों आपका डी टू बटा में टी टू हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से बच्चों एक बात आपको अच्छे से पता है कि यहाँ S equal to S one equal to S two. बच्चों यहाँ चाल तो आपकी बराबर दी गई है, तो बच्चों अगर आपकी चाल बराबर दी गई है तो आप आसानी से कह सकते हैं कि यहाँ आपका डी वन बटा में टी वन बराबर डी टू बटा में टी टू। तो बच्चों यहाँ से आप आसानी से कह सकते हैं डी वन बटा में डी टू बराबर टी वन बटा में टी टू। तो बच्चों यहाँ से एक चीज़ आप आसानी से देख पा रहे होंगे कि यहाँ सीधा सीधा संबंध है, भाई डी का सीधा सीधा संबंध क्या है, टी के साथ। तो बच्चों यहाँ आप कह सकते हैं इफ स्पीड इज कांस्टेंट, ठीक है ना, अगर आपका स्पीड कांस्टेंट होगा तो बच्चों यहाँ से ये बात आप लिख सकते हैं, अगर आपका स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है बच्चों, तो d और t के बीच का जो रिलेशन होगा वह बच्चों कैसा होगा, तो यह बच्चों आपका सीधा अनुपात होगा। यह बच्चों कैसा होगा, तो यह सीधा अनुपात होगा। ठीक है ना, एक बात ये बातें आपको समझ में आई होगी। इसके बाद बच्चों अगर हम सेकंड की बात करते हैं, अब सेकंड कंडीशन हम लेते हैं बच्चों, तो यहाँ आपकी चाल बराबर है। अब बच्चों अगर हम केस सेकंड की बात करते हैं तो केस सेकंड में आपका बच्चों कहा गया है यदि दूरी नियत, यदि समय नियत हो, पहले समय ले लेते हैं, यदि समय नियत हो तो बच्चों नियत का मतलब कांस्टेंट हो, ठीक है ना। तो बच्चों if time is constant, if time is constant, तो बच्चों अगर आपका टाइम कांस्टेंट है तो इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिएगा सबसे पहले अगर हम समय की बात करें तो समय बराबर क्या होता है बच्चों, तो दूरी बटा में चाल होगा। तो ये आपका टी वन बराबर डी वन एस वन। और उसी तरह बच्चों अगर हम डी टू की बात करें, सॉरी अगर हम टी टू की बात करें तो यहाँ आपका टी टू बराबर क्या होगा, तो यह आपका डी टू बटा में एस टू हम लिख सकते हैं। ठीक है ना बच्चों। और देखिए बच्चों यहाँ एक कंडीशन आपका साफ साफ कहा गया है कि समय दोनों के लिए बराबर है, नियत है। तो बच्चों अगर समय बराबर है तो दोनों को बराबर कर दीजिए। तो यहाँ से बच्चों हम आसानी से कह सकते हैं ये बात कि t बराबर T1 बराबर T2 होगा। तो बच्चों यहाँ से अगर हम ध्यान दें तो यह आपका क्या हो जाएगा, D1 बटा में S1 बराबर D2 बटा में S2 लिख सकते हैं। तो बच्चों यहाँ से आपका D1 बटा में D2, D1 बटा में D2 बराबर S1 बटा में S2 होगा। तो बच्चों यहाँ से आपका एक प्रॉपर्टीज और सामने में आया। तो बच्चों यहाँ आप कह सकते हैं आसानी से इफ़ टाइम इज़ कांस्टेंट, तो अगर बच्चों टाइम आपका कांस्टेंट है, ठीक है ना, टाइम आपका कांस्टेंट है, तो चाल और दूरी के बीच का जो रिलेशन होगा बच्चों वह कैसा होगा, तो सीधा संबंध होगा। ये दो बात आपने पढ़ी। इसके बाद बच्चों अगर हम थर्ड की बात करते हैं तो समझिएगा, अगर तीसरे की बात करते हैं, यदि केस थर्ड की बात करते हैं बच्चों तो यहाँ आपका केस थर्ड, तो केस थर्ड को ले लीजिए। यदि चाल नियत हो या दूरी, चाल तो ले चुके हैं ना, यदि दूरी नियत हो यानी दूरी अगर बच्चों कांस्टेंट हो, नियत हो, तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, अगर आपका दूरी कांस्टेंट है तो करने का हमारा सही तरीका क्या होना चाहिए। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले अगर आपका distance is constant, distance is constant, ठीक है ना, यानी दूरी आपका बच्चों बराबर है, पहले कंडीशन में दूरी और दूसरे कंडीशन में दूरी बच्चों बराबर दिया गया है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले यहाँ आपका दूरी बराबर क्या होता है, तो D1 बराबर S1 T1। उसी तरह बच्चों अगर D2 की बात करें तो यह आपका S2 और यह आपका बच्चों T2 के बराबर। तो बच्चों यहाँ साफ-साफ आपको पता है कि दोनों दूरी आपस में क्या है, बराबर है। तो यहाँ आपका D1 बराबर D2 दिया हुआ है बच्चों, तो यहाँ से ये बात आप आसानी से लिख सकते हैं कि S1 T1 बराबर S2 T2। तो बच्चों यहाँ S1 upon S2 equal to T two upon T one होगा बच्चों। तो आप कह सकते हैं यहाँ से विलोमानुपात है, या फिर बच्चों इसको और S1 बटा में S2 लिख दे और इसको 1 अपॉन टी वन लिख दे और ये आपका 1 अपॉन टी टू लिख सकते हैं। टी टू ऊपर चला जाएगा बच्चों और टी वन आपका नीचे आ जाएगा। तो बच्चों यहाँ से एक बात बस आपको ध्यान रखना है, if distance is constant, distance is constant, ठीक है ना, तो यहाँ से बच्चों S और T के बीच का जो अनुपात होगा वह बच्चों क्या होगा, विलोमानुपात होगा। इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। खैर हम शॉर्ट में भी लिख देते हैं तीनों, ठीक है ना, तीनों ये आपका केस वन, ठीक है ना, ये आपका केस वन, यहाँ मैं सेकंड वाला लिख देता हूँ और यहाँ मैं थर्ड वाला लिख देता हूँ और शॉर्ट में लिख देता हूँ। जैसे बच्चों आपका पहले कंडीशन में दिया हुआ था अगर s constant है, ठीक है ना, दूसरे में t constant है, तीसरे में बच्चों आपका d constant है, d क्या है बच्चों आपका कांस्टेंट है, ये तीनों बात कही गई है। तो बच्चों पहले वाले में जो अनुपात होगा उस अनुपात को समझते हैं। तो d का सीधा सीधा संबंध t के साथ होगा, d का सीधा सीधा संबंध s के साथ होगा और यहाँ s का उल्टा संबंध t के साथ होगा। ये बात समझ में आया है। तो बच्चों याद रखने का तरीका क्या है, अगर कभी भी d की बात कर दी जाएगी, कभी भी d की बात कर दी जाएगी यानी दूरी की बात रहेगी, अगर दूरी इन्वॉल्व रहेगा तो दूरी हमेशा सीधा संबंध बनाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ दूरी आया है और यहाँ दूरी आया है, तो दूरी हमेशा संबंध कैसा बनाता है, चाहे वह समय के साथ हो चाहे वह चाल के साथ हो, सीधा संबंध बनाएगा। तो बच्चों अगर आपका दूरी नहीं दिया हुआ है, जैसे इस कंडीशन में दूरी नहीं दिया हुआ है, ठीक है ना, मतलब दूरी आपका कांस्टेंट है, एस और टी में दूरी नहीं आ रहा है, तो बच्चों आपका एस यानी चाल और समय के बीच का जो रिलेशन होगा वो कैसा होगा, तो विलोमानुपात होगा, उल्टा होगा। ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आया है, सिंपल तरीका है, ठीक है। अब देखिए बच्चों अब हम क्वेश्चन पर आते हैं। उम्मीद है ये सारी बातें सभी बच्चों को समझ में आया होगा, कहीं कोई डाउट नहीं रहा होगा, ठीक है बच्चों। तो ये था आपका एकदम बेसिक सारी बातें हमने एक एक करके बता दिया। तो यही तीन केस बच्चों आपको याद रखना है, यही आपका रेशियो मेथड होता है, इसी मेथड को हम रेशियो मेथड करते हैं, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन आपका काफ़ी लेंदी हो जाता है, लेकिन रेशियो मेथड से बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसे हम आसानी से सॉल्व कर पाएंगे बच्चों, ठीक है। चलिए इसके बाद अब क्वेश्चन पर आते हैं। जैसे बच्चों पहला क्वेश्चन आपका दिया है, एक राइफल से, देखिएगा एक राइफल से 2520 किलोमीटर। बच्चों एक बात और बताना, बता देते हैं, देखिएगा आपको पूरे के पूरे स्पीड टाइम डिस्टेंस में किलोमीटर पर आवर और मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। तो बच्चों यहाँ आपका कन्वर्जन पहले मैं बता देता हूँ कि कन्वर्जन होता कैसे है, कन्वर्जन, ठीक है ना। तो कन्वर्जन पहले समझिएगा, एकदम सिंपल तरीके में बताता हूँ, फिर मैं तुमको, मैं आपको एकदम तुरंत याद करा दूंगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा तुम, ठीक है ना। देखिएगा कन्वर्जन अगर हम एक किलोमीटर पर आवर की बात करें और बच्चों इसको अगर मीटर पर सेकंड में चेंज करना हो, ठीक है, खैर हम चेंज करने का तरीका आपको इतना मस्त बता देंगे कि आप उस क्वेश्चन को तुरंत कर ले जाएंगे, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। और पूरे के पूरे स्पीड टाइम डिस्टेंस में ये कन्वर्जन की आवश्यकता बहुत अधिक पड़ती है बच्चों, ठीक है।
तो सबसे पहले एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, तो आप कहेंगे सर एक हज़ार। और एक घंटे में कितना मिनट, साठ मिनट, और एक मिनट में कितना सेकंड, तो यह आपका साठ सेकंड। तो क्या यह मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हुआ है? तो यह आपका ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, तो यह बच्चों क्या हो जाएगा, पाँच बटा में अट्ठारह मीटर पर सेकंड, ठीक है ना। तो बच्चों देखिएगा, यहाँ से एक बात आपको याद रखना है, एक kilometre per hour equal to क्या होगा, पाँच बटा में अट्ठारह मीटर पर सेकंड। तो बच्चों अगर मीटर पर सेकंड चाहिए होगा तो किलोमीटर से मीटर पर सेकंड चाहिए होगा तो छोटा चाहिए तो पाँच बटा में अट्ठारह करेंगे, छोटा वाला भिन्न करेंगे। लेकिन बच्चों अगर आपको बड़ा भिन्न चाहिए होगा, जैसे एक मीटर पर सेकंड है और आपको चाहिए किसमें, किलोमीटर पर आवर में, तो बच्चों किलोमीटर पर आवर मीटर से बड़ा होना चाहिए, तो यह आपका अट्ठारह बटा में पाँच, ठीक है ना। तो बच्चों अगर अधिक चाहिए होगा तो अट्ठारह बटा में पाँच करेंगे, और बच्चों अगर कम चाहिए होगा तो पाँच बटा में अट्ठारह करेंगे। यही प्रोसेस बच्चों हम हर जगह अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो देखिए बच्चों अब आते हैं हम क्वेश्चन पर। तो बच्चों आपका क्वेश्चन क्या है, एक राइफल में 2520 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से गोली दागी गई है, वह दशमलव दो सेकंड के बाद लक्ष्य को हिट करती है, राइफल से लक्ष्य कितनी दूर है? तो बच्चों देखिएगा यहाँ राइफल से दूरी पूछी गई है। तो बच्चों अगर यहाँ हम दूरी निकालना चाहें तो बच्चों सबसे पहले दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा में समय। लेकिन बच्चों यहाँ आपका साफ-साफ मीटर में कहा गया है और यहाँ समय सेकंड में दिया हुआ है, तो पहले किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम 2520 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है तो बच्चों अगर मीटर पर सेकंड में, तो बच्चों मीटर पर सेकंड तो मीटर तो छोटा होता है, तो बच्चों ये आपका क्या हो जाएगा, पाँच बटा में अट्ठारह, ठीक है बच्चों लिख सकते हैं यह क्या होगा, मीटर पर सेकंड, ठीक है। अभी सॉल्व नहीं करते हैं, सॉल्व हम बाद में करेंगे। तो बच्चों यह आपका स्पीड हो जाएगा। तो बच्चों अगर हम दूरी की बात करें तो d equal to क्या होता है, s into T. तो बच्चों यहाँ s का मान कितना दिया हुआ है, दो पाँच दो जीरो और पाँच बटा में अट्ठारह भी सॉल्व कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और कितने सेकंड में, दशमलव दो सेकंड में। तो बच्चों यहाँ से आप आसानी से कह सकते हैं यह मीटर पर सेकंड में और यह सेकंड में, तो बच्चों सेकंड से सेकंड कट जाएगा तो यह आपका मीटर में आ जाएगा और मीटर यानी दूरी आ जाएगी, ठीक है बच्चों। तो देखिएगा यहाँ से अगर हम कैंसिल करें तो ये आपका कैंसिल होकर दस बार में जाएगा, तो ये आपका ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल होगा, ठीक है। ये शायद आपको दिख नहीं रहा हो मे बी, ठीक है, दिख रहा है ना, ठीक है। इसके बाद फिर आपका दो से नौ बार में, फिर नौ से कितने बार में, तो ये आपका नौ दूना अट्ठारह, नौ अट्ठे बहत्तर, तो अट्ठाईस गुणा में पाँच कितना, तो यह आपका एक सौ चालीस मीटर। तो यह आपका इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बच्चों।
सही बच्चों को ये बात कंफर्म हुआ है, कंफर्म हुआ तो सभी लोग बता दें, क्लियर है ना चीज़ें। तो यह आपका आंसर क्या हो जाएगा, 140 मीटर। एकदम आसान क्वेश्चन था, हम डायरेक्ट चाहें तो बिना कन्वर्ट, यानी यहीं पर हम डायरेक्ट कन्वर्ट किए होते। तो बच्चों आपको बस ये ध्यान रखना होता है कन्वर्जन के थ्रू कि जब भी आपसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना हो तो पाँच बटा में अट्ठारह करेंगे, और अगर बच्चों किलोमीटर पर आवर में करना हो तो अट्ठारह बटा में पाँच करेंगे। ये बात बच्चों आपको बस ध्यान रखना है, ठीक है ना। देखिएगा इसके बाद फिर आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन बच्चों, यहाँ आपका कहा गया है कोई व्यक्ति पाँच किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से चले तो वह एक खास दूरी तीन घंटे छत्तीस मिनट में तय कर लेता है। यदि वह वही दूरी साइकिल से 24 किलोमीटर पर घंटे की चाल से रफ्तार से तय करे तो उसे कितने मिनट लगेंगे। तो बच्चों देखिएगा, एक बात साफ-साफ यहाँ कहा गया है, वही दूरी। देखिएगा एक वर्ड आपको पकड़ना है, वह क्या है, वही दूरी। तो बच्चों यहाँ आपका वही दूरी कहा गया है, इसका मतलब दूरी क्या है, कांस्टेंट है। दूरी क्या है बच्चों, कांस्टेंट है। साफ-साफ कहा गया है कि आपकी जो दूरी दी गई है, दूरी बच्चों क्या दिया गया है, तो आप कहेंगे सर दूरी तो हमें कांस्टेंट दिया गया है। तो बच्चों अगर दूरी कांस्टेंट दिया गया है तो चाल और समय के बीच, तो चाल और समय के बीच का जो रिलेशन होता है बच्चों वह क्या होता है, तो आप कहेंगे सर विलोमानुपात होता है, उल्टा होता है, ठीक है ना। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम चाल की बात करते हैं, ठीक है, देखिएगा, तो अगर हम चाल देखें तो पहले बच्चों आपकी चाल कितनी रही है, तो यह आपका पहले पाँच किलोमीटर पर आवर और बाद में चौबीस किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों आपको याद होगा हमने अनुपात में आपको सिखाया था, यदि दो अंकों का विलोमानुपात निकालना हो तो आपको क्या करना है, दोनों को आपस में पलट देना है, ठीक है बच्चों। तो देखिएगा अगर हम समय की बात करें तो दोनों को आपस में पलट दीजिए तो यह विलोमानुपात हो जाएगा। तो यह आपका 24 और यह बच्चों आपका कितने के बराबर, पाँच के बराबर, ठीक है। तो बच्चों पहले आपका कितना दिया हुआ है, तीन घंटे छत्तीस मिनट। तो बच्चों तीन घंटे का मतलब क्या होगा, तीन घंटे का मतलब 180 मिनट, ठीक है ना, 180 मिनट प्लस में 16 मिनट, ठीक है। तो यह आपका 16 मिनट यानी टोटल सॉरी 36 मिनट, यह कितना दिया हुआ है, 36 मिनट, ठीक है ना। तो यह आपका कितना हो जाएगा, 216 मिनट, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ 24 का मान क्या दिया हुआ है, 216 दिया हुआ है। तो 24 का मान दिया हुआ है, जिसका मान दिया होता है उसे हम ऊपर रखते हैं और जिसका मान निकालना होता है उसे हम ऊपर रखते हैं, ठीक है ना। जिसका मान दिया होता है उसे हम नीचे रखते हैं और जिसका मान निकालना होता है उसे हम ऊपर रखते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से आपका यह आपका 9 बाद में कटेगा तो नौ पच्चे पैंतालीस। तो बच्चों अब कितना मिनट लगेगा, तो यह आपका 45, ठीक है बच्चों। और ऐसे भी कह सकते हैं बच्चों, अगर आप अपनी चाल बढ़ा देंगे, अगर बच्चों आप अपनी चाल बढ़ा देंगे तो आपको समय कम लगेगा, ठीक है बच्चों। आप जैसे मान लीजिए कोचिंग जाते हैं, ठीक है, घर से कोचिंग जाते हैं, किसी दिन पैदल गए हैं, यानी आपकी चाल कम है तो समय अधिक लगेगा। अगले दिन आप साइकिल से चले गए तो आपकी चाल बढ़ गई, अगर चाल बढ़ गई तो साइकिल से आप जल्दी पहुंच जाएंगे, ये बात आप आसानी से कह सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो धावक क्रमशः 100 मीटर पर मिनट तथा 120 मीटर पर मिनट की चाल से दौड़ते हैं। यदि दूसरे धावक को पहले धावक की तुलना में दौड़ पूरी करने में 10 मिनट कम लगते हैं तो दौड़ की लंबाई कितनी होगी? तो बच्चों सबसे पहले आप इस बात को ध्यान दीजिएगा कि पहले चाल 100 के बराबर थी, बाद में 120 के बराबर थी। यदि दूसरा धावक पहले की तुलना में दौड़ पूरी करता है तो बच्चों कभी भी अगर रेस होगा तो किसी भी रेस में दो धावकों के बीच की जो दूरी होगी, दूरी क्या होगी? सेम होगी। कभी भी भाई आप अगर रेस में लिए होंगे, बचपन में कभी लिए होंगे रेस में दौड़े होंगे, तो आप हो चाहे आपका दोस्त हो, अगर रेस में पार्ट लिए हैं तो दोनों के लिए जो दूरी रही होगी वह क्या रही होगी? सेम दूरी रही होगी, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आपका साफ साफ कहा गया है कि दूरी क्या है बच्चों, तो दूरी आपका कांस्टेंट है। दूरी बच्चों क्या है आपका? कांस्टेंट है। तो चाल और समय के बीच का रिलेशन आपको बच्चों पता है, उल्टा होता है, विलोमानुपात होता है। तो बच्चों अगर हम स्पीड की बात करें तो पहले स्पीड कितना है? 100 के बराबर, और बाद में 120। तो बच्चों क्या यह 5 और 6 के बराबर रहा होगा? तो बच्चों अगर हम चाल की बात करें तो क्या यह 6 और 5 के बराबर रहेगा? आप कहेंगे हाँ सर रहेगा, बिल्कुल रहेगा। तो बच्चों 10 मिनट कम लगता है, यहाँ कितना कम लगता है? एक, तो एक का मान कितना? 10 मिनट, ठीक है बच्चों। तो यहाँ 6 का मान क्या हो जाएगा? यह आपका 60 मिनट यानी एक घंटा, और यह आपका 50 मिनट। तो बच्चों चाहे तो भाई दूरी तो बराबर है, चाहे तो इन दोनों को आपस में गुणा करें, चाहे इन दोनों को आपस में गुणा करें, बात बराबर है। तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा? तो बच्चों कहीं से भी गुणा कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। तो 100 गुणा में 60, 6000 होगा, बारह पच्चीस साठ, दो जीरो और लगा दिए, क्या 6000 होगा? तो ये आपका कितना मीटर हो जाएगा? तो आप कह सकते हैं आराम से कि ये आपका 100 मीटर एक मिनट में, तो 60 मिनट में कितना, तो 60 से आप गुणा कर दीजिए, तो ये आपका कितना 6000 मीटर। और 6000 मीटर का मतलब बच्चों क्या होता है? तो यह आपका 6 किलोमीटर होगा। ठीक है बच्चों, तो दूरी आपकी क्या रही है? 6 किलोमीटर। यहाँ से बच्चों हम आसानी से आंसर दे सकते हैं। आप चाहते हैं तो बच्चों इन दोनों को भी गुणा कर सकते हैं, ये आपका चाल गुणा में समय, क्योंकि बच्चों दूरी तो बराबर है ना, अगर किसी रेस की बात करेंगे तो दूरी क्या होगी, दोनों के लिए बराबर होगी। ठीक है, तो ये बात बच्चों हम आसानी से कह सकते हैं। तो यहाँ बच्चों आपका आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन होगा 6 किलोमीटर पर आवर, सॉरी 6 किलोमीटर आपका आंसर होगा। दूरी पूछी गई है ना, ठीक है ना, ये बात सही बच्चों को समझ में आया है। इसके बाद फिर आपका अब देखिएगा, ये भी बच्चों आपका क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक जॉगर्स स्थान X से Y तक दौड़ते हैं, उनकी गति 10, 3 और 20 के अनुपात में है। इन जॉगर्स के गंतव्य तक पहुंचने के समय का अनुपात होगा। तो बच्चों अगर आप x से चलते हैं और y तक पहुंचते हैं तो बच्चों x से लेकर y तक की दूरी हमेशा बराबर होगी, चाहे एक लोग दौड़ें, चाहे दो लोग दौड़ें, चाहे तीन लोग दौड़ें, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ आपका साफ साफ ये बात कहा गया है कि दूरी क्या है बच्चों, दूरी आपका कांस्टेंट है। दूरी क्या है बच्चों, तो यह आपका कांस्टेंट है, ठीक है ना।
तो बच्चों सबसे पहले अगर हम चाल की बात करें तो पहले बच्चों आपका चाल क्या है, तो 10, 3 और 20। तो बच्चों समय अगर निकालना हो तो बच्चों आपको याद होगा अगर तीन राशि दी गई हो और उसका विलोमानुपात निकालना हो होगा, उसका रिवर्स निकालना होगा बच्चों, तो वह तरीका क्या होता है आपको अच्छे से याद होगा, ठीक है ना। तो बच्चों अगर इसका मान निकालना है, इस पर हाथ रख दिए, इन दोनों गुणा कर दिए तो 20 गुणा में 3 कितना, तो ये आपका 60। सेकंड वाला रखना है तो इस पर हाथ रख दीजिए, 20 गुणा में 10 200। और बच्चों तीसरे का विलोमानुपात निकालना है, इस पर हाथ रख दीजिए तो 10 गुणा में 3 30। तो बच्चों यहाँ से 0 0 और 0 कट गया, तो ये आपका 6 20 और 3। क्या बच्चों कोई ऑप्शन यहाँ आपको दिख रहा है क्या? आप कहेंगे हाँ सर, यहाँ हमें सी ऑप्शन दिख रहा है, 6 20 और 3। तो बच्चों इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर क्या होगा, 6 20 और 3 हमारा बच्चों यहाँ सही उत्तर हो जाएगा। कंफर्म कीजिए कि चीज़ें आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, सारी बातें समझ में आ रही है ना। और बच्चों ये जो चीज़ें हैं विलोमानुपात वाला हमने अनुपात में पढ़ाया है। अगर कोई बच्चा विलोमानुपात निकालना नहीं सीखा है तो याद रखिएगा हमने एमटीएस की पहली क्लास में यही सारी बातें आपको समझाई थी। रेशियो का सारा का सारा क्वेश्चन आप फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए, चीज़ें आपको बच्चे समझ में आती जाएगी, ठीक है ना। तो जो बच्चे रेशियो नहीं पढ़े होंगे उनका पहला काम क्या होगा, पहले ये जैसे ही ये खत्म हो पहले आप रेशियो एक बार रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि ये पूरा का पूरा चैप्टर आपका रेशियो मेथड से ही हम क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है ना। नहीं तो क्वेश्चन बच्चे आपका लेंदी हो जाएगा। अब देखिए इसके बाद फिर आपका क्वेश्चन है, इसके बाद है बच्चों एक साइकिल चालक ने एक निश्चित गति से एक निश्चित दूरी तय की, यदि एक जॉगर्स उसकी आधी दूरी दोगुनी समय में तय करे तो उस जॉगर की साइकिल चाल की गतियों का अनुपात क्या होगा। तो बच्चों यहाँ पर आंसर मैक्सिमम लोग गलत देते हैं, 50% लोग सही देते हैं और 50% गलत देते हैं। कुछ लोग इस ये आंसर देंगे, कुछ लोग ये आंसर देंगे, ठीक है ना। तो बच्चों ये आपका करने का जो सही तरीका होगा, जैसे ऐसा भी होता है आज आप दे दीजिए आंसर एक अनुपात चार देगा, उसी व्यक्ति को चार दिन के बाद दीजिए तो हो सकता है वो आंसर चार अनुपात एक देगा। तो ये क्वेश्चन है मैक्सिमम लोग को कंफ्यूजन रहता ही रहता है। तो बच्चों एकदम सिंपल तरीका, एकदम देसी तरीका हम आपको बता रहे हैं, समझिएगा। तो बच्चों अगर हम चाल की बात करें तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा में समय। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम दूरी की बात करते हैं, ठीक है, तो दूरी में कहा गया है एक निश्चित दूरी तय की, ठीक है ना। यदि एक जॉगर उसकी आधी दूरी, तो बच्चों आधी दूरी का मतलब क्या है, पहले दूरी अगर एक रही है तो बाद में दूरी क्या रही है भाई, एक बटा में दो, तो यह आपका दो अनुपात एक के बराबर होगा। अनुपात में हम निकाल लें तो पहले अगर दूरी दो के बराबर है तो दो की आधी दूरी कितनी हो जाएगी, एक के बराबर। और बच्चे अगर हम समय की बात करें तो अब समय कितना लेता है, तो साफ साफ कहा गया है दो गुने समय में तय करे। तो बच्चों समय पहले अगर एक था तो अब कितना है, तो यह आपका दो के बराबर दोगुना समय लेता है बच्चों। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले अगर हम ध्यान दें तो आपका S बराबर क्या होता है, तो बच्चों दूरी को हम चाल से भाग दे दीजिए, ठीक है ना, या आपका दूरी को चाल से भाग दे दीजिए तो यह आपका क्या निकल जाएगा, S निकल जाएगा, कह सकते हैं बच्चों। तो यहाँ से आपका, यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों, तो यहाँ से हम कह सकते हैं S बराबर क्या होगा, तो यह आपका दो दूना चार और यह आपका अनुपात एक। तो बच्चों यहाँ आपका सही आंसर क्या होगा, चार अनुपात एक होगा। तो एकदम सिंपल तरीके से करेंगे तो क्वेश्चन को आसानी से कर जाएंगे, नहीं तो मैक्सिमम लोग इस प्रश्न का बच्चों हम हमेशा गलत आंसर देते हैं। तो ये आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है ना। सभी बच्चों को ये बात समझ में आई होगी, उम्मीद है सारी चीज़ें आप बच्चे समझ में ला रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पहले अगर आपका दूरी दो था तो इसका आधा दूरी एक, अब समय दो गुना हो गया तो पहले समय एक तो अब कितना दो। तो बच्चों यहाँ आपका एलसीएम अगर हम दो ले लें तो ये चार और ये आपका एक, दोनों में चार आपका सॉरी दोनों में दो आपका कॉमन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से चाल का जो अनुपात होगा बच्चों वह क्या हो जाएगा, चार अनुपात एक के बराबर। सिंपल क्वेश्चन है, उम्मीद है सही बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। अब देखिए, एक कार चालक 10 घंटे यात्रा करता है, पहले आधे भाग में उसकी औसत चाल 42 किलोमीटर पर घंटा और दूसरे आधे भाग में उसकी औसत चाल चौवन किलोमीटर पर घंटे थी। उसके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें, ठीक है बच्चों। तो देखिए अगर यहाँ से फिगर हम बनाएं तो यहाँ से आधी दूरी, तो अगर यह दूरी d के बराबर है तो यह भी d के बराबर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले 10 घंटा लेता है और पहले यहाँ आपकी चाल यानी फर्स्ट पार्ट में यहाँ आपका चाल कितना है, तो यह 42 किलोमीटर पर आवर, और आधे भाग में कितना बच्चों आपका, तो यहाँ आपका चौवन किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। तो बच्चों अगर आधी दूरी दी गई हो और आपसे औसत चाल पूछी गई हो, ठीक है, तो बच्चों आपका एक सबसे बेहतरीन तरीका होगा, इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ठीक है। अगर एवरेज स्पीड की बात की गई है, ठीक है, औसत चाल, औसत चाल, तो सबसे अच्छा ये फॉर्मूला बच्चों आपको याद होना ही चाहिए, नहीं तो बच्चों आपको समय अधिक लगेगा। औसत चाल बराबर क्या होता है, कुल दूरी बटा में कुल समय, तो वहां बच्चों आपको समय अधिक लगेगा, ठीक है। तो यहाँ याद रखिएगा अक्सर क्वेश्चन चूंकि बनता है two S one S two upon S one plus S two, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। तो बच्चों आप कर लीजिए दो गुणा में बयालीस गुणा में चौवन और दोनों को जोड़ दीजिए, चार दो छः पाँच चार नौ, ठीक है ना। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम सॉल्व करें, ठीक है, तो यह आपका कितने बार में, तो यह आपका छः से काटिए तो यह आपका सोलह बार में, और छः नवा चौवन कट जाएगा। इसके बाद फिर ये आपका दो से कितने बार में, तो ये आपका आठ बार में, दो से कितने बार में, इक्कीस बार में, तो ये आपका इक्कीस और बटा में कितना हो जाएगा, तो ये आपका चार, ठीक है बच्चों। ये आपका औसत चाल होगा। लेकिन बच्चों यहाँ आपसे औसत चाल नहीं पूछी गई है, दूरी पूछी गई है ना, ठीक है ना। तो यह आपका क्या हो जाएगा, औसत चाल होगा। तो बच्चों औसत चाल को अगर हम समय से गुणा कर दें तो आपका क्या निकल जाएगा, आपका दूरी निकल जाएगा। इसको थोड़ा सा इधर कर देते हैं, ठीक है, ताकि हमें स्पेस मिल जाए। ये आपका सोलह, या आपका आठ और ये आपका चार, ठीक है ना। तो बच्चों अगर हम दूरी की बात करें तो एवरेज स्पीड को हम किससे गुणा कर दें, समय से, ठीक है। तो बच्चों यहाँ क्या आया है आपका इक्कीस गुणा में नौ और बटा में चार, और गुणा में बच्चों कितना आ जाएगा, समय आपका दस, तो ये आपका दो बार में, दो से पाँच बार में, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, इसको अगर हम सॉल्व कर ले यहाँ पर तो ये आपका नौ, नौ दूना अट्ठारह और गुणा में पाँच और बटा में दो, ठीक है। तो नौ पच्चे पैंतालीस, चार, अठारह पच्चे नब्बे और चार बटा में दो, तो ये आपका चार सात दो दशमलव पाँच किलोमीटर, ठीक है। चाहे तो बच्चों यहीं पर आप समय से गुणा कर देते तो डायरेक्ट आपका दूरी निकल जाएगा जाता। औसत चाल को अगर आप समय से गुणा कर देते तो बच्चों आपका डायरेक्ट दूरी निकल जाता, ठीक है बच्चों। तो यहाँ आपका कितना हो जाएगा, चार सौ बहत्तर दशमलव पाँच जीरो, ठीक है। केवल और केवल कैलकुलेशन करना था, ठीक है, चूंकि हमने यहाँ सारी बातें बताई, हो सकता है आपको थोड़ा सा लेंदी लग रहा हो, लेकिन अगर हम डायरेक्ट यहीं पर दस से गुणा कर देते फिर आपका कैलकुलेशन था, इतना ही तो क्वेश्चन था बच्चों। समझ में आया है सभी बच्चों को, ठीक है ना। इसके बाद फिर एक आदमी ने पाँच घंटे में बयालीस किलोमीटर की दूरी तय की। उसने आंशिक रूप से छः किलोमीटर पर घंटे के चाल से पैदल यात्रा की और आंशिक रूप से दस किलोमीटर पर घंटे की चाल से साइकिल पर यात्रा की, ठीक है। यह बात आपसे कहा गया है। तो आपसे पूछ, पूछा गया है पैदल यात्रा की दूरी क्या होगा। तो बच्चों या तो आप पैदल गए हैं, ठीक है, आंशिक रूप से पैदल गए हैं, और आंशिक रूप से आप कैसे गए हैं बच्चों, तो साइकिल से गए हैं, यही बात आपसे कहा गया है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले अगर हम कुल दूरी की बात करें तो बच्चों यहाँ आपका कुल दूरी कितना किलोमीटर है, क्या यह बयालीस के बराबर दिया गया है, ठीक है। और बच्चों अगर कुछ दूरी आप चलते हैं साइकिल से, मान लीजिए यह आपका पैदल है और यह आपका साइकिल है, तो बच्चों अगर यह x के बराबर है, ठीक है ना, अगर यहाँ पैदल चलते हैं तो यह आपका कितना होगा, यह बयालीस माइनस एक्स होगा, ठीक है ना। और बच्चों पैदल चाल कितनी है, अगर हम चाल की बात करें तो पैदल चाल कितनी है आपकी, यह आपकी छः किलोमीटर पर आवर। और बच्चों यह आपका पैदल, ठीक है ना, यह आपका पैदल, और यह आपका साइकिल, यह आपका साइकिल, ठीक है। और साइकिल से चाल कितना है बच्चों आपका 10 किलोमीटर पर आवर, ठीक है बच्चों। तो बच्चों यहाँ से यहाँ तक का समय टी वन लगा होगा, यहाँ से यहाँ तक का समय टी टू लगा होगा और टोटल कितना घंटा लगा है तो पाँच घंटा, ठीक है बच्चों। इसी प्रकार से हम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो बच्चों यहाँ समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा में चाल। तो बच्चों यहाँ दूरी कितना है, पैदल कितना चलते हैं आप, एक्स के बराबर, तो एक्स बटा में कितना छः और प्लस अब यहाँ आपका दूरी कितना बयालीस माइनस एक्स और चाल कितना दस और ये आपका पाँच। तो बच्चों अब पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है, नहीं तो आप फंस जाएंगे, बहुत ज़्यादा समय लगेगा। सबसे अच्छा ऑप्शन रखिए, ठीक है ना, ऑप्शन से तुरंत आ जाएगा। अगर पहला ऑप्शन हम दस रख दें तो दस बटा में छः और प्लस बत्तीस बटा में दस। तो बच्चों यहाँ आपको साफ साफ दिख रहा है कि आपका दशमलव में आंसर आ रहा है, तो यह पाँच के बराबर नहीं आएगा, आपको साफ साफ दिख रहा है। ये आपका तीन और ये आपका एक दशमलव समथिंग, तो ये आपका नहीं आ रहा है पाँच के बराबर। तो बच्चों दूसरा रखिए, तो जैसे ही x का मान अगर आप बारह रखेंगे तो ये आपका बारह बटा में छः और प्लस अगर बारह घटा दे तो तीस बटा में दस। क्या बच्चों यह पाँच के बराबर है? बिल्कुल है। तो बच्चों यहाँ आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ आपका x बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ आप कहेंगे बच्चों कि अगर x का मान हम बारह रख दें तो ऑप्शन से बच्चों ज़्यादा आसानी से क्वेश्चन को किया जा सकता है। तो आपका आंसर क्या होगा बच्चों यहाँ, तो यहाँ बच्चों आपका आंसर हो जाएगा या आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। पूरा सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है तो बच्चों आपको दिक्कतें आएंगी, ठीक है ना। तो एक तरीका तो ये हो गया, और दूसरा बच्चों आप चाहें तो इसी क्वेश्चन को एलिगेशन से कर सकते हैं। अगर बच्चों कुछ भाग दिया गया हो, कुछ भाग आप पैदल जाते हैं, कुछ भाग आप साइकिल से जाते हैं, और अगर औसत चाल की बात कर दी जाए यानी दोनों को मिला दिया जाए तो हम एलिगेशन लगाते हैं। और बच्चों एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आप चाल एलिगेशन में लेकर चलते हैं तो आपका जो अनुपात आता है चाल के साथ जो गुणनखंड में है, तो चाल के साथ गुणनखंड में क्या होता है, समय, चाल गुणा में समय होता है, तो अनुपात किसका निकलेगा, समय का निकलेगा। ये बात आपको बच्चे हमेशा ध्यान रखनी है। तो बच्चों अगर यहीं पर हम एलिगेशन से सॉल्व करते इसी प्रश्न को, ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कहा गया है, ये आपका छः किलोमीटर साइकिल पैदल जाते हैं, तो बच्चों पैदल अगर हम लिख लें यह आपका कितना हो जाएगा, यह आपका पैदल और यह बच्चों आपका साइकिल से कहा गया है। तो बच्चों सबसे पहले साइकिल से जाते हैं छः के स्पीड से, सॉरी पैदल जाते हैं छः के स्पीड से और ये दस के स्पीड से, और इसके बाद बयालीस किलोमीटर पाँच घंटे में, यानी औसत एवरेज स्पीड क्या होगा, तो यह आपका बयालीस और बटा में कितना पाँच, ठीक है, तो यह आपका आठ दशमलव चार, या तो आठ दशमलव चार ले लीजिए या तो पाँच से सब में गुणा कर दीजिए, ठीक है ना। तो ये बच्चों आठ दशमलव चार, तो बच्चों ये आपका अंतर कितना दो दशमलव चार और यह कितना एक दशमलव छः, तो बच्चों दशमलव से दशमलव कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आठ दूना सोलह और आठ तिया चौबीस, तो यहाँ आपका समय निकल जाएगा। और बच्चों समय भी तो पाँच घंटा दिया हुआ है, तो अगर छः के स्पीड से, ये आपका क्या है, चाल है, तो छः के स्पीड से अगर आप दो घंटा चलते हैं तो आपकी दूरी क्या हो जाएगी, तो छः दूना बारह, यानी कितना किलोमीटर, तो बारह किलोमीटर। तो यही आपका आंसर होगा, ठीक है। अगर बच्चों पूछा जाता कि साइकिल से आप कितना किलोमीटर चल रहे हैं, तो दस गुणा में तीस कितना हो जाता, तीस के बराबर। उम्मीद है ये बातें सही बच्चों को समझ में आ रही होगी, कहीं कोई कंफ्यूजन, कहीं कोई दिक्कत रही हो तो बताएँ, ठीक है। समझ में आ रहा है सारी बातें ना, ठीक है, चलिएगा। अब इसके बाद तो यहाँ हम चाहें तो एलिगेशन लगा सकते हैं, ठीक है ना। एलिगेशन वाला मेथड यहाँ थोड़ा आसान पड़ेगा। अब देखिए इसके बाद है आपका यहाँ थोड़ा सा ऑप्शन, थोड़ा सा ये ऑप्शन को हटा दीजिए, ठीक है ना, ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया, हम्म, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखिएगा देखिएगा 12 किलोमीटर पर घंटे की चाल से चल रहा है एक आदमी, प्रत्येक किलोमीटर के बाद वह तीन मिनट रुकता है, ठीक है। तो 6 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा? तो देखिए मान लीजिए आप घर जाना चाहते हैं और टोटल घर आपका कितने किलोमीटर पर है, 6 किलोमीटर में, और आपकी चाल कितनी है, तो आपकी चाल है 12 किलोमीटर पर आवर। लेकिन हर किलोमीटर पर आप ब्रेक लेते हैं, आप रुकते हैं, और कितने मिनट के लिए रुकते हैं, आप रुकते हैं तीन मिनट के लिए। ये बात क्वेश्चन में कहा, कहा गया है, ठीक है। तो बच्चों देखिए सबसे पहले अगर टोटल 6 किलोमीटर है, ठीक है, तो बच्चों हर एक किलोमीटर पर आप रुकेंगे तीन चार पाँच और छः, ये आपका छः किलोमीटर होगा। तो बच्चों आप टोटल कहाँ कहाँ रुकेंगे इस बात को हम देखते हैं। तो यहाँ तीन मिनट, फिर यहाँ भी तीन मिनट, यहाँ भी तीन मिनट, यहाँ भी तीन मिनट, यहाँ भी तीन मिनट। क्या बच्चों यहाँ रुकने की आवश्यकता है? एक बार जब आप घर पहुँच जाएँगे तो क्या विश्राम करके चलने की आवश्यकता है? आप कहेंगे नहीं सर, फिर हमें विश्राम करके चलने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि बच्चों अगर एक बार घर पहुँच गए फिर तो विश्राम ही विश्राम है, फिर तो आराम ही आराम है, फिर कैसा विश्राम, फिर तो हमेशा के लिए विश्राम है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आप टोटल छः किलोमीटर में कितनी बार रुकेंगे यात्रा करने में? तो आप पांच बार रुकेंगे। तो बच्चों हर बार अगर आप तीन तीन मिनट के लिए रुकते हैं तो टोटल कितनी बार रुकेंगे? तो आप कहेंगे सर पाँच या पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह मिनट के लिए रुकेंगे। और बच्चों अगर आप नॉर्मल चल रहे होते तो छः किलोमीटर चलना था बारह किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, यानी आप आधे घंटे में पहुंच जाते। तो बच्चों यहाँ अगर हम समय की बात करें तो आपका समय क्या होगा? तो दूरी बटा में चाल। तो दूरी कितना है?
छः के बराबर, और चाल कितना है बारह, ये आपका इतना घंटा और प्लस पाँच गुणा में तीन और ये आपका मिनट, ठीक है ना। तो बच्चों यह आपका एक बटा में दो आवर यानी कितना तीस मिनट और प्लस में क्या हो जाएगा आपका पंद्रह मिनट, यानी टोटल आपका क्या हो जाएगा तो यहाँ आपका पैंतालीस मिनट हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ ऑप्शन हम लिख देते हैं, ये आपका चौवन, ये आपका पैंतालीस, ये आपका पचास और यह आपका पचपन, ठीक है। तो बच्चों यहाँ आपका सही आंसर क्या हो जाएगा तो यह आपका पैंतालीस आंसर होगा, ठीक है ना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों, तो यहाँ आपका बयालीस सही, सॉरी पैंतालीस सही आंसर होगा। उम्मीद है ये सारी बातें सही बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। इसलिए बच्चों एकदम हम बेसिक से लेकर चल रहे हैं, जो बच्चा पहली बार भी पढ़ रहा होगा तो ये उम्मीद करके हम पढ़ाते हैं कि चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब देखिएगा इसके बाद फिर आपका है नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जेट स्की, एक जेट स्की 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ऊपर की ओर जाती है और 80 किलोमीटर पर घंटे की गति से उसी दूरी पर वापस आती है। कुल यात्रा में उसकी औसत गति क्या होगी, ठीक है बच्चों। तो देखिए अगर जेट स्की की बात करें, ठीक है, तो 18 किलोमीटर, जैसे एक व्यक्ति जेट स्की के थ्रू जाता है तो एक बार जाता है और एक बार आता है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ दूरी डी के बराबर है और जाने में समय क्या लगा होगा, तो यहाँ आपका T1 और यहाँ आपका बच्चों T2। तो बच्चों यहाँ औसत दूरी अगर आपको औसत चाल निकालना हो तो ये आपका two S one S two upon S one plus S two. क्या ये चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है अभी? आप कहेंगे हाँ सर पढ़ा है। तो बच्चों क्या दिक्कत है अगर आधी आधी दूरी दी गई हो या फिर अगर आप एक जगह जाते हैं और फिर वापस आ जाते हैं तो बच्चों जितनी दूरी आप गए होंगे उतनी ही दूरी तो वापस आए होंगे। बच्चों जितनी दूरी आप गए होंगे उतनी ही दूरी वापस आएंगे। तो बच्चों आपका जो दूरी दिया होगा क्या दूरी बराबर होगा या नहीं होगा? तो आप कहेंगे हाँ सर दूरी तो हमारे लिए बराबर होगा, बिल्कुल बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम अगर इसे सॉल्व कर दें तो इसे सॉल्व करने पर यह आपका 48, तो दो गुणा में यह आपका 48 और गुणा में कितना हो जाएगा तो यह आपका 80, तो यह आपका 128 के बराबर। तो ये आपका 8 से आठ छक अड़तालीस, आठ से दस बार में सोलह तिया अड़तालीस, तो तीन दूना छः और गुणा में दस यानी कितना तीस और सॉरी साठ ना, हाँ तीन दूना छः, तो ये आपका कितना साठ किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों यहाँ हमारा जो उत्तर होगा वह क्या हो जाएगा, तो यह हमारा 60 किलोमीटर पर आवर इस प्रश्न का हमारा एकदम एक्यूरेट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये बातें सही बच्चों को समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। चीज़ें कहीं कोई डाउट रहा हो तो ज़रूर बताइएगा, उम्मीद है। लेकिन हम इतना बेसिक से लेकर चल रहे हैं ना, इतनी सारी चीज़ें एकदम स्टेप बाय स्टेप समझा रहे हैं कि आपको कभी कोई दिक्कत होगी ही नहीं, ठीक है बच्चों।
तो ये चीज़ें समझ में आई है ना। तो कभी भी औसत दूरी पूछी जाएगी और अगर आपकी दूरी बराबर दी रहेगी तो आपका जो तरीका होगा वो क्या होगा, two S one S two upon S one plus S two. तो बच्चों यहाँ से हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है बच्चों। तो याद रखिएगा रेशियो मेथड से हम क्वेश्चन को ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। और जहां कुछ फॉर्मूले अगर याद करने से जल्दी हो जाता है तो उन फॉर्मूले को भी हम याद कर देंगे। वैसे ज़्यादा फॉर्मूला नहीं, एक आध फॉर्मूला बस यही एवरेज स्पीड वाला है, इसके अलावा बहुत ज़्यादा फॉर्मूला आपको याद करने की आवश्यकता बच्चों नहीं है, ठीक है ना। अब देखिएगा इसके बाद फिर आपका दिया गया है, देखिएगा एक कार ए से बी तक की दूरी एक बटा में पाँच भाग आठ किलोमीटर पर घंटे की गति से चलती है, एक बटा में दस भाग पच्चीस किलोमीटर पर घंटे से चलती है और शेष बीस किलोमीटर पर घंटे की गति से चलती है। तो पूरे यात्रा की औसत गति क्या होगी? तो बच्चों एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है, एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, देखिएगा अगर बच्चों औसत गति की बात करते हैं तो देखिएगा अगर कभी भी औसत गति की बात कर दी जाएगी ना तो औसत गति बराबर क्या होगा, तो औसत गति बराबर आपका कुल दूरी बटा में कुल समय। यही फॉर्मूला होता है, यही एक फॉर्मूला होता है कुल दूरी, कुल दूरी, और इसे हम भाग किससे दे देंगे, तो यह आपका कुल समय से, ठीक है ना बच्चों। तो बच्चों यहाँ हम दूरी कैसे लेंगे इस बात को समझिएगा, ठीक है ना। तो दूरी का जो फ्रैक्शन वैल्यू होगा, जैसे इस क्वेश्चन में देखिएगा एक बटा में पाँच भाग और एक बटा में दस भाग दिया हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ अगर हम दूरी की बात करें तो दूरी कितना दिया हुआ है, एक बटा में पाँच भाग और एक बटा में दस भाग, और फिर शेष भाग। तो बच्चों यहाँ दस और पाँच का एलसीएम क्या दस के बराबर होगा? और उसी तरह बच्चों अगर हम चाल की बात करें तो पहले चाल आपका क्या क्या दिया गया है इस बात को ध्यान दीजिएगा। ये आपका आठ दिया हुआ है, पच्चीस दिया है और बीस दिया हुआ है, तो आठ, पच्चीस और बीस, ठीक है ना। तो ये आपका आठ, पच्चीस और बीस, तो चाल आठ, पच्चीस और बीस। तो बच्चों इसका एलसीएम क्या होगा, क्या यह दो सौ के बराबर होगा? तो बच्चों आपकी जो दूरी होगी, ठीक है ना, तो माना की दूरी क्या हम लेंगे, माना की दूरी, तो माना की दूरी हम क्या लेंगे, तो यह आपका 200 गुणा में 10 यानी कितना, 2000। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगर ऐसे क्वेश्चन को मानना आप सीख जाएंगे ना तो हर क्वेश्चन को आप आसानी से एकदम चिथड़ा उड़ा, उड़ा देंगे, एकदम तुरंत तुरंत उड़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है ना, कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। बातें समझ में आई है? तो देखिएगा इसके बाद फिर आपका क्वेश्चन है, देखिएगा, एक कार ए से बी तक की दूरी एक बटा में पाँच, तो बच्चों यहाँ हम कुल दूरी क्या मानेंगे, तो बच्चों यहाँ हम कुल दूरी सबसे पहले कितना मान लें, तो कुल दूरी हमने आपको बताया है, ठीक है ना, तो यह आपका कितना 2000। तो एकदम एक बटा में पाँच भाग, तो देखिएगा अगर एक बटा में पाँच भाग की बात करें, ठीक है, तो यह आपका एक बटा में पाँच भाग, तो सबसे पहले एक बटा में पाँच भाग, तो पाँच से भाग देंगे तो यह आपका 400 आएगा। तो दूरी, पहला दूरी कितना 400। देखिएगा चाहे इसको हम ऐसे करते हैं ना, इसको हम ऐसे करते हैं, ज़्यादा अच्छा रहे बच्चों। देखिएगा ये आपका टोटल 2000 है, तो एक बटा में पाँच भाग कितना हो जाएगा, तो एक बटा में पाँच भाग, तो ये आपका 400 के बराबर। फिर बच्चों आपका एक बटा में दस भाग, तो एक बटा में दस भाग कितने के बराबर, तो 10 से भाग दीजिए तो ये आपका 200। तो बच्चों आपका जो शेष बचेगा, तो टोटल कितना था आपका, एकदम 2000 था, 2000 में 400 और 200, 600 को हटा दीजिए तो बचा कितना बच्चों, तो ये आपका 1400। ठीक है बच्चों, तो यह आपका क्या हो गया है, यह आपका दूरी हो गया, ठीक है ना, यह आपका क्या हो गया है, यह आपका दूरी हो गया है। तो बच्चों अगर हम चाल की बात करें तो चाल आपका दिया गया है, तो चाल कितना दिया गया है, यहाँ आपका 8 किलोमीटर पर आवर, यहाँ आपका कितना, तो यहाँ आपका दिया गया है 25 किलोमीटर पर आवर, और बच्चों यहाँ कितना दिया गया है, 20 किलोमीटर पर आवर। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों अगर हम यहाँ दूरी को चाल से भाग दे दे तो समय कितना निकल जाएगा, तो समय बराबर इसको बच्चों भाग दे दीजिए। तो बच्चों अगर हम भाग दे दें, है ना, तो बच्चों 8 से 50 बार में ये आपका 50 घंटा प्लस ये आपका 8 घंटा और प्लस यह आपका कितना 70 घंटा। तो बच्चों टोटल कुल समय क्या हो जाएगा, अगर हम कुल समय की बात करें तो कुल समय कितना हो जाएगा, 128 घंटा। ठीक है, तो बच्चों आपका जो औसत चाल होगा, कुल दूरी कितना है, तो आप कहेंगे सर 2000 के बराबर, और टोटल समय कितना है 128 के बराबर। सबसे आसान तरीका मैं आपको समझा रहा हूँ बच्चों, नहीं तो इस प्रकार के क्वेश्चन किसी और मेथड से करेंगे तो बहुत लेंदी जाएगा और ये बहुत घुमावदार होता है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से अगर आप करेंगे तो क्वेश्चन को आसानी से कर ले जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यह आपका आठ एका आठ, ठीक है, या चार से कर दिए, चार तिया बारह, चार दूना आठ, तो चार से कितने बार में, 500 बार में। ठीक है, फिर चार से करेंगे तो 125 बार में, चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है ना, तो यह आपका आठ एका आठ, फिर आपका बच्चा पैंतालीस, ठीक है ना, तो आठ पच्चे चालीस, तो ये आपका छः दो पाँच, कौन सा ऑप्शन है बच्चों आपका, तो यहाँ आपका एकदम पंद्रह दशमलव छः दो पाँच, ठीक है ना। तो इस प्रकार का क्वेश्चन बच्चों अगर यहाँ से इस प्रोसेस से हम करें तो आसानी से धुआं धुआं उड़ा देंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। हर क्वेश्चन को बच्चों आसानी से निकाल कर।
आसानी से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। उम्मीद है सभी बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी। कहीं कोई कंफ्यूजन रहा हो तो ज़रूर बताएं, ठीक है ना। क्लियर है सारी चीज़ें? चलेगा, देखिएगा इसके बाद तो बच्चों हम फिर से आपको दिखा दे रहे हैं, समझा दे रहे हैं। करने का तरीका क्या होगा, जैसे यहाँ एक बटा में पाँच भाग है, इसके बाद एक बटा में दस भाग है और फिर शेष भाग है। तो पहले यहाँ दूरी एक बटा में पाँच, एक बटा में दस और फिर शेष भाग। फिर अगर हम चाल की बात करें बच्चों, तो चाल बराबर क्या दिया हुआ है, पहले भाग के लिए आठ किलोमीटर पर आवर, दूसरे के लिए पच्चीस किलोमीटर पर आवर और तीसरे भाग के लिए बीस किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों आठ, पच्चीस और बीस का एलसीएम दो, दो सौ होता है। तो अगर हम इन दोनों को गुणा करके अगर हम दूरी लेकर चलें तो क्वेश्चन बच्चों आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ से जो क्वेश्चन है वो आपका सिंपल हो जाएगा, नहीं तो क्वेश्चन काफ़ी लेंदी हो जाएगा, ठीक है ना, और किसी प्रोसेस प्रोसेस से करेंगे। तो बच्चों दूरी अगर 200 मान लें तो एक बटा में पाँच भाग कितना, तो पाँच से भाग दीजिए 400 किलोमीटर। एक बटा में दस भाग कितना, 200, तो 400 और 200 600, तो 2000 में 600 हटा दे, बचा कितना, ये आपका 1400, ठीक है। अब चाल यहाँ पर कितना, 8 किलोमीटर पर आवर, यहाँ कितना 25 किलोमीटर पर आवर और यहाँ शेष कितना 20 किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों यहाँ चलने में, यह दूरी चलने में समय कितना लगेगा, 50 घंटा। यह दूरी चलने में समय कितना लगेगा, 8 घंटा। और यह दूरी बच्चों चलने में समय कितना लगेगा, तो ये आपका 70। तो बच्चों यहाँ आपका टोटल कितना हो जाएगा, 128 के बराबर। तो बच्चों टोटल कितना चलना है, 2000, और कुल समय कितना है, 128, ठीक है ना। तो बच्चों आपका जो औसत चाल होगा वह कितना हो जाएगा, तो ये आपका पंद्रह दशमलव छः दो पाँच इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर होगा। उम्मीद है ये बातें सभी बच्चों को समझ में आ रही होगी। कहीं कोई कंफ्यूजन रहा हो तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। तो बच्चों इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। अगर हम इसे x मानकर करेंगे, ठीक है ना, या y मानकर चाल को, अगर चाल को हम y मानते हैं और दूरी को अगर हम x मानते हैं, तो बच्चों ये क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत पॉसिबल नहीं हो पाता एग्जाम में, क्योंकि ये बहुत लेंदी हो जाता है। आप किसी भी व्यक्ति अगल बगल अड़ोस पड़ोस में या कोई भी बच्चा रह रहा हो जो तैयारी कर रहा होगा, उसे ये क्वेश्चन देकर देखिएगा, देखिएगा वो एक पेज या डेढ़ पेज में लगाएगा, वहाँ पर समय आपको बचाना है, ठीक है। इस क्वेश्चन की वैल्यू अगर देखनी है तो किसी को भी, किसी को भी क्वेश्चन दीजिएगा, देखिएगा वो बहुत लेंदी प्रोसेस अपनाएगा, ठीक है। अगर सही 2000 माना होगा, ठीक है, तब तो क्वेश्चन को कर ले जाएगा आसानी से, नहीं तो उसको अक्सर दिक्कतें आएंगी आएंगी, ठीक है ना। तो अगर आपको देखना हो क्वेश्चन हार्ड है, आसान है या किस प्रकार का है, तो किसी भी बच्चे को जो दो या तीन साल से तैयारी कर रहा होगा, एक बार ये क्वेश्चन देकर देखिएगा, तब आपको इसकी वैल्यू समझ में आएगी, ठीक है ना, कि आखिर जो हमने माना है वो मानने का तरीका कितना अच्छा है या कितना ख़राब है, ये सारी बातें बच्चों आपको खुद से एनालाइज करना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो बच्चों एकदम पढ़ाई करते रहिए। एमटीएस में फ़िलहाल अभी आपका फॉर्म भराया है, कुछ समय अभी बाकी है, जितने अच्छे से पढ़ाई करेंगे उतना आपको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। दो तीन महीने की पढ़ाई है और दो तीन महीने की पढ़ाई करने पर आपको एक नौकरी मिल जाएगी, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, ठीक है बच्चों। तो चलिए बच्चों आज का सेशन जो है हम यहीं पर समाप्त करते हैं, ठीक है। उम्मीद है सभी बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो बच्चों जिसको हल्का फुल्का भी रेशियो में दिक्कत आ रहा होगा, जो इससे पहले का वीडियो नहीं देखे हैं, तो सबसे पहले आपका काम क्या होगा, पहले आप जाइए और रेशियो के क्वेश्चन देखाइए, ठीक है ना। जितने टाइप हमने बताया है उन सारों को देख देखाइए, और उसके बाद जब वो सारा वीडियो आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, रेशियो का तीन या चार लेक्चर में मैंने शायद पढ़ाया या दो लेक्चर में पढ़ाया है, तो उससे पहले ख़त्म कर लीजिए और उसके बाद फिर जब आप स्पीड टाइम डिस्टेंस पढ़ेंगे, ये वाले वीडियो देखेंगे तो आपको और ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि हम पूरा पूरा रेशियो मेथड लेकर चलेंगे और अप्रॉक्सीमेशन वाला मेथड लेकर चलेंगे, जिससे क्वेश्चन को करने में बच्चों आपको आराम होगा। बात समझ समझ में आई है? चलिए बच्चों इसी के साथ सेशन हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आपको एकदम मज़ा आया होगा, एकदम मस्त रहे होंगे, ठीक है बच्चों। तो इसी तरह आप बरकरार रहिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। चलिए बच्चों नमस्कार, जय हिंद, लव you all बच्चों।